Hello everyone, welcome to easy for study. आज का ये वीडियो मुख्य रूप से जेएसएससी के द्वारा जो नया रिफ्रेश लैब असिस्टेंट का नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया है। लंबे अरसे के बाद कुछ यूनिक होने वाला है। जेएसएससी जो है वो अपना सुगबुगाहट दिखाया है और सबसे पहला जो अटेम्प्ट है वो लैब असिस्टेंट के रूप में सामने दिख रहा है। क्लियर है? तो इस वीडियो में बेसिकली मैं जो कंप्लीट एनालिसिस है वो लैब असिस्टेंट का जो नोटिफिकेशन है उसका मैं करूंगा। ठीक है, देखिए क्या क्या इसमें है। विज्ञापन संख्या 2023 एक 2023 का है, ठीक है, और ये रिफ्रेश है, नया वाला है, पहले ऑलरेडी हो चुका था, लेकिन ध्यान रहे कि वो वाला जो था किसी कारणवश स्थगित हो गया था और उसके बाद रिफ्रेश होकर के फिर से सरकार के द्वारा अभी नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दी गई है। ठीक है, ध्यान रखिएगा इस जो लैब असिस्टेंट का पहले जो था एज इट इज़ है, बस समझ लीजिए कि नोटिफिकेशन न्यू तरीके से नए सिरे से जारी किया गया। बाकी पहले एग्जाम जो दे चुके थे उन लोगों के लिए ये नया नहीं होगा, पहले उन लोगों का सामना हो चुका है इससे। तो होप सो कि आपको जो कंफ्यूजन होगा इस वीडियो के बाद आपको वो दूर हो जाएगा कि आ, संबंधित जो आ, कास्ट है, कौन से कास्ट के लिए कितना सीट एलोकेटेड किया गया है उससे संबंधित होने वाला है। ठीक है, देखो परीक्षा शुल्क है वो सौ रुपया होने वाला है और छूट किसको मिलेगा, एस टी एस सी के लिए। देखो एस टी और एस सी के लिए क्या किया गया है, पचास रुपया। क्लियर है, ये वाला बात ध्यान रखिएगा। इसके अलावे आरक्षण जो है किसके किसके लिए दिया गया है, तो प्रयोगशाला सहायक भौतिकी के लिए किसको किसको क्या क्या है, महिलाओं के लिए स्पेसिफिक है ना, सारे के सारे डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। एसटी के लिए कितने हैं, एससी के लिए कितने हैं, ठीक है, बीसी वन के लिए कितने हैं, बीसी टू के लिए कितने हैं और EWS के लिए कितने हैं, देख लीजिए, आपको यहाँ से समझ में आ जाएगा। इसके अलावे प्रयोगशाला सहायक जो रसायन शास्त्र से संबंधित होंगे उनके लिए S T S C, O B C one, O B C two और उसके बाद EWS। क्लियर है? तो ये अलग अलग पोस्ट है। टोटल यहाँ पर तीन पोस्ट को दिया गया है, प्रयोगशाला सहायक जीव विज्ञान से संबंधित, रसायन विज्ञान और उसके बाद भौतिकी शास्त्र, तीनों का अलग अलग है, ध्यान रख लीजिएगा इस बात को। इसके अलावे सारे के सारे जो कोटि हैं, यानी कह सकते हैं कौन से कास्ट के लिए, अनारक्षित अनुसूचित जनजाति के लिए कितने, अनारक्षित के लिए कितने हैं, है ना, S T, S C, O B C one, O B C two और इसके बाद EWS, तो तीनों में अलग अलग एलोकेट किया गया है। आप थोड़ा सा यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैं यहाँ पर या फिर अपना जो टेलीग्राम चैनल है मैं इसको वहाँ पे पीडीएफ को दे दूंगा, आप वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, मेन बात क्या है वो समझिए। पे ग्रेड देख लीजिए, अच्छा खासा है, आप लोगों के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, खास करके जो साइंस बैकग्राउंड वाले हैं उनके लिए, ठीक है, क्योंकि वही लोग एलिजिबल हैं। एलिजिबिलिटी में देखेंगे तो उनका साइंस होना नेसेसरी है। ध्यान रखिएगा यहाँ पर कि पहले ये देख लीजिए, एज लिमिटेशंस हैं जो अनारक्षित है 35 साल के लिए, BC1 और BC2 के लिए 37 साल, और अत्यंत पिछड़ा वर्ग 1 और अत्यंत पिछड़ा वर्ग 2, ये अनारक्षित आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग का 38 साल यहाँ पर दिया गया है, और ST SC 40 साल है इनके लिए, ठीक है। तो ये तो उम्र सीमा बताया गया है। इसके अलावे और क्या है इसमें, निःशक्तों के लिए भी कुछ सुविधा दी गई है। ये आपके लिए आ, तब होगा जब आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं, तभी आप एलिजिबल हैं। इसके अलावा मेन देखना क्या है, आरक्षण के लिए कौन-कौन से लोग दावा कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। इस वीडियो में आपको मैं श्योर कर रहा हूं कि अगर आपके पास सर्टिफिकेट पहले से बना हुआ है, अपडेटेड है, जब का इसका डिमांड किया गया है उस समय तक का, और कहां से, ठीक है, अनुमंडल पदाधिकारी यहाँ लिखा हुआ है, कहाँ से इशू किया गया है, ठीक है, वो भी ध्यान में रख लेना, और डेट क्या होना चाहिए वो भी ध्यान में रख लेना, ठीक है। मतलब 2/6/2016 तथा इसके पश्चात निर्गत स्थानीय निवास पर प्रमाण पत्र मान्य होगा, ये भी ध्यान रखिएगा। ये नहीं कि इसके पहले वाला ले लिए तो वो अलाउ नहीं करेगा, ठीक है। जाति आवासीय ये दोनों नेसेसरी होगा, स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र भी, ठीक है, और जाति प्रमाण पत्र तो आपको देना ही है। देख लो यहाँ पर या तो आपका अनुमंडल के उपायुक्त या अनुमंडल पदाधिकारी स्तर से निर्गत होना चाहिए जाति प्रमाण पत्र, ठीक है, ध्यान रख लेना इस चीज़ को। और टाइम पीरियड कब दिया हुआ है, तो 25/2/2019 द्वारा निर्धारित प्रपत्र में दिनांक 25/2/2019 को अथवा उसके बाद का, तो अंचलाधिकारी स्तर के निर्गत जाति प्रमाण पत्र जो है वो मान्य होगा, और उसमें परिशिष्ट 3 ध्यान रख लेना। सर्टिफिकेट अपना क्लियर कट रख लेना, सिंपल सा फंडा। अगर सर्टिफिकेट आपका अप टू डेट नहीं रहेगा तो प्रॉब्लम होगा, ठीक है, पहले बता रहे हैं। इसके अलावा आपको देख लेना है EWS वाला का अभी हाल ही में 60-40 का कहानी है, ठीक है, वो एश्योर रहिए वो होगा इसमें लग रहा है, क्योंकि अभी तक मामला गंभीर था, उसके बाद भी अगर ये नोटिफिकेशन आया हुआ है तो अब अपने तरीके से तैयार हुई है, ठीक है। विवाद तो था ही, विवाद के बीच में जेएसएससी ने नोटिफिकेशन जारी किया है, दैट मीन्स कि अब वो अपना डिसीजन, अपना जो मत है या पक्ष है वो स्ट्रांग बना ली है, उस पर वो काम कर रही है, सिंपल सा फंडा। अब आपको क्या करना है वो आप खुद समझ समझदार हैं, आप एनालाइज करके समझ सकते हैं इस चीज़ को। मैं कोई भी ऐसे स्टेटमेंट नहीं दूंगा यहाँ पर पब्लिकली कि वो कंट्रोवर्सी हो, और कंट्रोवर्सी होगा तो वो प्रॉब्लम होगा मेरे लिए, तो मैं वो स्टेटमेंट नहीं दूंगा, आप समझदार हैं। One word is enough to a reasonable person as you know it very well, ठीक है।
देखो S T, S C, O B C ये सारे के सारे आरक्षण तो दे ही दिए गए हैं, बस आपको अच्छे से पढ़ लेना है क्या है नहीं है वो इस पीडीएफ को जब हम प्रोवाइड कर देंगे तो आपको पता चल ही जाएगा। डेट कब से जा रहा है, रजिस्ट्रेशन हेतु पाँच चार दो हज़ार तेईस, दिनांक चार पाँच दो हज़ार तेईस की मध्य रात्रि तक, ठीक है। पाँच चार से लेके चार पाँच दो हज़ार तेईस तक ये क्या होगा, भरा जाएगा, ध्यान रख लेना। टाइम पीरियड नेसेसरी है। और इसके अलावे आपको थोड़ा सा ना ये समझ लेना है कि कौन-कौन सा पेपर का है। मेरा मेन मुद्दा है यहाँ पर इस वीडियो को बनाने का कि आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है। <clears throat> देखो, सामान्य ज्ञान और हिंदी भाषा परीक्षा सौ अंक का होगा और जिस विषय में नियुक्ति होनी है उस विषय की परीक्षा, जैसे आप फिजिक्स से हैं, बायो से हैं, केमिस्ट्री से हैं, है ना, तीनों में से कौन सा परीक्षा है उसका ये पेपर टू होगा, ठीक है। पेपर वन सौ प्रश्न होंगे, पचास प्रश्न सामान्य अध्ययन का, पचास प्रश्न हिंदी भाषा से होंगे, तो यहाँ से सौ क्वेश्चन सौ अंक, क्लियर है। और ध्यान रख लेना कि पेपर टू जो है वो डेढ़ सौ प्रश्न होगा, यानी कि पेपर टू के लिए 150 क्वेश्चंस होंगे। 150 क्वेश्चंस इंटू टू इक्वल्स टू 300 अंक, क्लियर है। तो आपको ये ध्यान में रख लेना है कि 300 अंक का होगा आपका पेपर टू और पेपर वन जो है आपका हो जाएगा सौ अंक का, ठीक है। इसके अलावा इस बात को ध्यान रख लेना कि पहला पेपर जो है पेपर वन वो क्वालिफाइंग नेचर का है, जनरल स्टडी और हिंदी भाषा क्वालिफाइंग नेचर का है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रख लेना होगा क्वालिफाइंग नेचर में कौन-कौन से पेपर को, कौन-कौन सी चीज़ों को ध्यान में ज़्यादा रख लेना है। जैसे <clears throat> हिंदी भाषा के लिए क्या-क्या होगा, तो 25 प्रश्न होगा अनुच्छेद पर और 25 प्रश्न होगा व्याकरण पर। और जो सामान्य अध्ययन है जो 50 प्रश्न अंक का होगा, 50 प्रश्न, वो किस किस चीज़ से, तो झारखंड भी है और जनरल स्टडीज से संबंधित जितने भी चीज़ें होंगी वो सारा इंक्लूड हो जाएगा सामान्य ज्ञान का पेपर में, ठीक है। ये 50 क्वेश्चंस होंगे और एक क्वेश्चन एक मार्क्स का, तो यहाँ से 50 नंबर और ऊपर से 50 नंबर, ठीक है। तो ये हो जाएगा टोटल 100 नंबर, ये दोनों को जोड़ेंगे तो 100 मार्क्स का। क्वालिफाइंग नेचर का है, 33 अंक आना नेसेसरी है इसमें, तभी आपका पेपर टू जांच होगा, अदरवाइज नहीं होगा। देखो ये तो हो गई लैब असिस्टेंट की बात। बचा अब अगर लैब असिस्टेंट का आ गया है नोटिफिकेशन, तो इसके बाद जो आने वाला है उन एग्जाम्स का इस वीक में हमको लगता है तीन से चार ऐसे नोटिफिकेशन अभी बैक टू बैक जेएसएससी देने वाली है।
तो जो सीरियस कैंडिडेट है वो तो कंटिन्यू थे, पर बहुत ऐसे कैंडिडेट थे जो इस तरह के मामलों को देख करके स्पेसिफिकली नियोजन नीति को लेकर के, रिजर्वेशन का लेकर के, है ना, इन सब चीज़ों के कारण से अपने आप को क्या किए थे, बैकफुट पर कर लिए थे। वो नहीं होना था। पहले भी मैं वीडियो में बताता था, आज भी मैं बता रहा हूं कि वो नहीं होना था, आपको अपना कंटिन्यूटी बरकरार रखनी चाहिए थी। अगर नहीं है तो अभी से भी अगर आप सीरियस होते हैं तो ओवरऑल आप उस जगह को स्टैंड कर सकते हैं जहां आप पहुंचना चाहते हैं। लेकिन अब आपको क्लियर कट ये माइंड मेकअप कर लेना है कि अब जो एसएससी जो है अब वो रुकने वाली नहीं है, चाहे वो PGT हो, jssc CGL हो या और अदर एग्जाम्स होंगे जो जेएसएससी से संबंधित है, वो सारे के सारे एग्जाम्स इस वीक में नोटिफिकेशन या सेक, इसके सेकंड दूसरे वीक में, ठीक है, इसके बाद वाला वीक में एकदम श्योर शॉट रही है, नोटिफिकेशन देगी तो देगी। अगर ये आया है, हम कल भी एक वीडियो बनाए थे उसमें बताए थे कि सुगबुगाहट दिख रहा है, चाहे वो स्थानीय नीति को लेकर के था, चाहे नियोजन नीति को लेकर के था, वो दोनों जो इश्यूज है उस पर बात करने का तात्पर्य बस यही था कि जेएसएससी जो है वो अब एक्टिव मोड में आ गई है, ठीक है, और जैसे ही एक्टिव मोड में आई है तो अपना जो रूप है वो दिखाना चालू कर देगी और उसके बाद ही रुकेगी नहीं, ठीक है। तो इतना बस अपना जो मोटिवेशन लेवल है वो थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग करिए। स्ट्रॉन्ग करने के साथ साथ हार्डवर्क भी करना नेसेसरी है, अदरवाइज प्रॉब्लम हो सकता है। और जेएसएससी के साथ साथ जेपीएससी वाले भी तैयार रहिए, ठीक है, कभी भी नोटिफिकेशन गिरा देगा ये। 2024 में इलेक्शन है झारखंड में और इनके पास कहने के लिए ऑप्शन अब यही इन्हीं के माध्यम से होगा कि हाँ मैंने रोजगार संबंधित कुछ काम किया है। तो कहीं ना कहीं सरकार ये कोशिश करेगी कि वो इन सब चीज़ों को क्लियर करके और उसके बाद अपना जो मैनिफेस्टो है, है ना, इलेक्शन मैनिफेस्टो होता है ना, उसमें अपना इसका जिक्र करें। तो ध्यान रखिएगा, सरकार अपने तरफ से जो स्ट्रॉन्ग पक्ष है उसको रख ले रही है। अब आपको ये चाहिए कि आप अपना एनालिसिस, अपना तैयारी थोड़ा सा बढ़ चढ़ के करें, ठीक है। देखिए, हम लोगों के द्वारा कंटिन्यूसली वीडियो बनाया जा रहा था, अभी भी बनाया जा रहा है और पढ़ाया भी जा रहा है ठीक ढंग से। आपको भी पता है, आपको अगर आ, अच्छा लगता है तो आप ज़रूर एक बार विजिट करिए हमारे चैनल पे, वहाँ पर आपको बहुत सारे वीडियो मिलेंगे। पूरा झारखंड दर्शन करवा दिया गया है, कोल्हान प्रमंडल जो है लास्ट में अभी एक से दो दिन में आपको पूरा कंप्लीट करा दिया जाएगा और इसका पूरा एक बड़ा मास्टर वीडियो कम से कम 17 से 18 घंटा का सिर्फ झारखंड, सारे के सारे जो झारखंड दर्शन है उसका सीरीज चला दिया है। इसके अलावा जनरल स्टडी पेपर में अलग अलग बाइफर्केट करके मास्टर वीडियो दिया गया है, चाहे वो हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, पॉलिटी हो, है ना, इकोनॉमिक्स हो, सबका अलग अलग सारा का सारे वीडियो आपको चैनल में दिया हुआ है। आप वहां जरूर विजिट करिए और उससे आपको बेनिफिट हो रहा है कि नहीं आप एक बार खुद एनालाइज करिए, ठीक है। मॉक लगाइए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हो सकता है, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हम लोगों के द्वारा इंफॉर्मेशन या फिर पढ़ाई से संबंधित जो डाटा है वो दिया जाना चाहिए, वो मैं देने के लिए हमेशा तत्पर रहूँगा। बस इतना रिक्वेस्ट रहेगा कि आप ज़रा अपना सपोर्ट बनाए रखिए, क्योंकि मोटिवेशन हमको वहीं से मिलता है। अब अगर हम पढ़ा रहे हैं और पढ़ने के लिए सामने वाला इच्छुक नहीं है तो हम लोगों को उतना मोटिवेशन हाई नहीं बन पाता है, ठीक है। पहले बता दिया हूं कि जेएसएससी एक्टिव हो गई है, जेपीएससी को एक्टिव होने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। लास्ट टाइम जो जेपीएससी हुआ था सेवन टू टेन वाला का, उसका आप हालत देखे होंगे कि समय नहीं दिया, पीटी और मेंस कैसे ले लिया पता नहीं चला। ठीक उसी तरह jssc CGL में भी वही हालत होने वाला है। तो बस अपना कमर कस लीजिए और कमर कसने के साथ हार्ड वर्किंग का एक वेपन ले करके और बैटल फील्ड में उतर जाइए अंधाधुंध फायरिंग करने के लिए। सामने वाला को ना नेस्तो नाबूद करना है तो आपको अपना जो स्ट्रॉन्ग पक्ष है वो हथियार बना लेना होगा, तभी कुछ काम हो सकता है, ठीक है। आप लोगों का बस इतना, मैं जानता हूं कि आप लोग उतना अंडरस्टैंडिंग आपके पास है, आप समझदार हैं, ठीक है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना, आप लोगों का मोटिवेशन लेवल हमको पता चलता है, रियलाइज होता है। जब एग्जाम आएगा तो सारे के सारे लोग एक्टिव होते हैं, एग्जाम जैसे ही इन लोगों का कुछ फंसेगा आप लोग डीएक्टिवेट हो जाते हैं। वैसा नहीं करना है। अगर आप वैसा करेंगे तो आपके साथ परेशानी ये हो सकती है कि सडनली जब एग्जाम आएगा तो आप सामने फेस नहीं कर पाएंगे। और इसके लिए ये ज़रूरी है कि आप अपना कंटिन्यूटी बनाए रखें, हार्डवर्क को एक की एलिमेंट के रूप में लेकर के चलें। बस इससे ज़्यादा हमको और कुछ बताना नहीं है। आप खुद समझदार हैं, मैं पहले एक स्टेटमेंट दे चुका हूँ, one word is enough to a reasonable person, यानी कि समझदार के लिए इशारा ही काफ़ी है। चलो बाकी फिर अब जो है वो कंटिन्यू मेरा वीडियो रहेगा, क्योंकि अगर एग्जाम चालू हो गया है, अगर आप लोग का प्रॉपर रिस्पॉन्ड रहा तो हर सेगमेंट का, ठीक है, हर सेगमेंट का, चाहे वो झारखंड हो, चाहे जनरल स्टडी हो, चाहे करंट अफेयर हो, झारखंड का या नेशनल इंटरनेशनल, वो कंटिन्यूली दिया जाएगा, इतना मैं श्योर करता हूं। आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you very much.